नमस्कार दोस्तों, Mind Merge Hub में आपका स्वागत है। तो आज हम लोग देख लेते हैं आज का मार्केट ने कैसा बिहेव किया है और कल कैसा करने वाला है, कल कैसा ओपनिंग होने वाला है और क्या ऊपर जाने वाला है या नीचे जाने वाला है। तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं F I versus D I का डेटा। तो एक मिनट रिफ्रेश कर लेता हूँ। तो अभी तक आया नहीं है, अभी तक एक नवंबर का ही दिखा रहा है, तो आज लेटेस्ट डेटा आया नहीं, देखते हैं लास्ट तक अगर दिखाया तो। और हम लोग आज चार्ट अगर देखें तो चार्ट तो आज मैक्सिमम गैप डाउन ही ओपन हुआ है और नीचे की तरफ ही क्लोजिंग दिया है। लास्ट लास्ट में थोड़ा सा मूवमेंट अच्छा खासा दिया है, वो भी मूवमेंट दिया है सिर्फ जो जियो का आईपीओ आने वाला है उसके लिए, रिलायंस का। तो रिलायंस लास्ट लास्ट में अच्छा खासा भागा है। एक बार रिलायंस देख लेते हैं क्या है यार, रिलायंस अगर देख लेते हैं तो रिलायंस देखिए अच्छा खासा लास्ट लास्ट में अपर साइड का मूवमेंट दिया, उतना कोई भी नहीं दिया। बैंकिंग सेक्टर देख लीजिए कुछ भी नहीं है, साइडवेज है। एच डी एफ सी देख लीजिए कुछ भी नहीं है। तो इसका हम लोग बात करेंगे, डिस्कस करेंगे। तो लेकिन ये बात एक आता है कि मार्केट इतना गिर क्यों रहा है, कंटिन्यूसली फॉल क्यों हो रहा है? क्योंकि सब लोग बोलने वाले तो बोलते हैं कि जैसे यूएस का इलेक्शन आने वाला है तो इसके लिए फॉल हो रहा है। तो यूएस का इलेक्शन यूएस में है ना भाई, इंडिया में, इंडिया में उससे क्या मतलब है? और इलेक्शन हो रहा है तो अच्छी बात है ना। हाँ, रिजल्ट का बात होता है तो अलग बात है, इलेक्शन में क्यों गिरे? और यूएस का अपना खुद का मार्केट नहीं इतना गिर रहा है, अगर यूएस में इलेक्शन है तो यूएस का मार्केट गिरना चाहिए, हमारा मार्केट क्यों? तो ये सब बात जो है ना लोग बाग बोलने के लिए बोलता है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता है। मतलब कि मतलब उसको गिर रहा है तो उसको किसी ना किसी से रिलेट कर देना है अपने मर्जी से, तो भाई जिसका कोई तुक नहीं बनता है, तो ये चीज़ गलत है। और अगर हम आज हम लोग देखें अच्छा खासा ओपनिंग हुआ था चौबीस हज़ार तीन सौ उन्नीस के आसपास, और ये टक टक जाके तेईस हज़ार आठ सौ तेरह के ऊपर आके अच्छा खासा सपोर्ट बना के फिर थोड़ा सा अपर साइड आया है। तो आ, लेकिन देखिए अगर देखा जाए तो चौबीस हज़ार के आसपास ये क्लोजिंग देना चाह रहा था, चौबीस हज़ार के ऊपर ही, बट चौबीस हज़ार के ऊपर दे नहीं पाया, तेईस हज़ार नौ सौ नब्बे के ऊपर आके क्लोजिंग दिया है। तो आ, अभी देखिए ऑलमोस्ट दस से ग्यारह परसेंट का करेक्शन हो गया है Nifty में। तो इसके बाद और कितना, तो मेरे हिसाब से तो और गिरेगा। ऐसा इसलिए क्योंकि देखिए अब शायद आपने देखा होगा नहीं देखा होगा, एशियन पेंट भी आके बोलता है कि इस दीपावली दीपावली में नॉर्मली लोग क्या करता है कि अपना घर का पेंटिंग वेंटिंग सारा कुछ करवाता है, लेकिन एशियन पेंट आके सामने आके बोलता है कि हमारा पेंट जितना बिकना चाहिए था, जो एक्सपेक्टेशन था, उतना नहीं बिका है। तो लोग वह खरीद नहीं रहे, किसी के पास पैसा नहीं है, पैसा नहीं है तो क्या ही लगाएगा और मार्केट से निकालेगा ही पैसा।
तो कंपनी ग्रो नहीं कर रहा है। ग्रो कब करेगा? जब हम लोग उसका मटेरियल खरीदेंगे, जो कंपनी जो चीज़ बनाता है वो खरीदेंगे। अब देखिए ना, दीपा दीपावली में लगभग गाड़ी लोग खरीदता है, उससे ज़्यादा तो कहीं लोग गोल्ड और सिल्वर खरीद लिया है, जैसे गोल्ड और सिल्वर बहुत अच्छा खासा सूट हुआ है। और अगर देखा जाए तो <laughs> पटाखा उससे ज़्यादा खरीद लिया है, लेकिन पटाखा का कंपनी कोई लिस्टेड नहीं है, तो इसके लिए उसका कुछ शेयर कुछ दिखेगा नहीं। चलिए आज हम लोग देख लेते हैं Nifty में, Nifty में क्या करना है। तो एक तो चौबीस हज़ार का लेवल ध्यान में रखेंगे, चौबीस हज़ार का लेवल अगर ब्रेक करता है तो चौबीस हज़ार एक सौ, चौबीस हज़ार दो सौ, और नीचे का अगर लेवल देखें तो तेईस हज़ार आठ सौ उन्नीस, अच्छा खासा नीचे आज गया था। और देखिए ये ना चौबीस हज़ार के नीचे अपना अगस्त में आया था, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, ऑलमोस्ट तीन चार महीने के बाद ही फिर से चौबीस हज़ार टच किया है। अच्छा खासा देखिए ऊपर जाने के बाद फिर नीचे आया है, तो ये है। तो यहाँ पे अच्छा खासा यहाँ से ना एक बाउंस ले सकता है, उसके बाद फिर नीचे आएगा। और अगर ये नहीं आया तो फिर यहाँ पे आके तेईस हज़ार पाँच सौ पचास के आसपास आके, क्योंकि यहाँ पे अच्छा खासा टाइम ये रिट्रेस किया था। तो ये लेवल है, तो इस लेवल के हिसाब से आप देख सकते हैं आगे का ट्रेडिंग। और अगर bank Nifty की बात करें तो bank Nifty उतना आज गिरा नहीं, जैसे Nifty वन पॉइंट ऑलमोस्ट ये टू टच कर लिया था, टू परसेंट के हिसाब से टच कर लिया था, और bank Nifty वन परसेंट, तो थोड़ा सा लास्ट में थोड़ा अच्छा खासा बाइंग आया, इसके लिए ऊपर आया। इक्यावन हज़ार दो सौ सत्ताईस के ऊपर क्लोजिंग दिया है। और अगर इसका लेवल देखें तो इक्यावन हज़ार दो सौ पचास, इसके ऊपर इक्यावन हज़ार दो सौ नहीं इक्यावन हज़ार तीन सौ, और नीचे का अगर लेवल देखें तो इक्यावन हज़ार अस्सी, फिर इक्यावन हज़ार। तो ये लेवल देख के आप ट्रेडिंग कर सकते हैं। बैंकिंग सेक्टर उतना कुछ मजबूत दिख नहीं रहा है, तो अभी इसमें और फॉल का संभावना है, मतलब यहाँ तक आ सकता है, पचास हज़ार के आसपास आ सकता है, फिर उसके बाद एक बाउंस करेगा। फिर Nifty सेम है, जैसे फाइनेंशियल सेक्टर सेम है। अब फिर Nifty वगैरह ये सब कुछ ही दिन का मेहमान है, वीकली एक्सपायरी का, फिर तो ये मंथली एक्सपायरी ही हो जाएगा। और आज मिड कैप का तो एक्सपायरी था, मिड कैप में अच्छा खासा मूवमेंट दिया है, जैसे यहाँ देखिए डाउन ट्रेंड है, फिर यहाँ पे अपसाइड गया है, फिर डाउन, तो अच्छा खासा मिड कैप ने मूवमेंट दिया है। आज इसका एक्सपायरी भी था और यहाँ से फिर साइडवेज हो गया शाम को। और अगर इसका लेवल की बात करें तो पहला लेवल रहेगा बारह हज़ार तीन सौ दस, उसके ऊपर गया तो बारह हज़ार तीन सौ पचास, उसके ऊपर गया तो बारह हज़ार चार सौ। और नीचे का अगर लेवल देखें तो बारह हज़ार दो सौ अस्सी, फिर बारह हज़ार दो सौ चालीस। तो ये लेवल देख के आप एक बार ट्रेडिंग कर सकते हैं। Sensex की अगर बात करें तो ये भी अच्छा खासा 1.18 परसेंट के हिसाब से नीचे गिरा है और आज ओपनिंग हुआ था इसका उनहत्तर, उनासी हज़ार नौ सौ चौदह के आसपास। फिर इसका क्लोजिंग हुआ है अठहत्तर हज़ार सात सौ अड़सठ, ऑलमोस्ट नौ सौ चालीस पॉइंट से नीचे गिरा है one point one eight percent से। तो Sensex भी ये तो वीकली एक्सपायरी रहेगा, मतलब ये और Nifty दोनों रहेगा, Sensex एंड Nifty. तो इसमें देखेंगे कैसे ट्रेडिंग करते हैं बाद में। बैंकेक्स की अगर बात करें तो इसका भी आज एक्सपायरी था और ये भी अच्छा खासा स्टार्टिंग में फॉल दिया है, सेम bank Nifty और फिन Nifty की तरह। और Nifty नेक्स्ट फिफ्टी की बात करें तो ये भी अच्छा खासा ऑलमोस्ट वन थाउजेंड पॉइंट का फॉल आया है वन पॉइंट फोर परसेंट के आसपास। और विक्स की अगर बात करें तो आज ऑलमोस्ट टेन मॉर्निंग में ना टेन परसेंट ये प्लस में था वॉलेटिलिटी। तो मॉर्निंग में ये almost seventeen percent seventeen point के आसपास था, अभी अभी ये क्लोजिंग दिया है सिक्स सिक्सटीन पॉइंट सेवन। तो अच्छा खासा वॉलेटाइल मार्केट था आज, बट डाउन साइड का था, बट प्रीमियम में उतना कुछ खास मूवमेंट दिया नहीं। अगर bank H D F C bank की बात करें तो ये भी one point three four percent से निगेटिव रहा और मेरे को लग रहा है अभी ये निगेटिव ही ट्रेंड चलता रहेगा कुछ दिन तक। आईसीआईसीआई बैंक की बात करें तो सेम सिचुएशन 1.13 के आसपास ये निगेटिव बंद हुआ है। रिलायंस की बात करें तो रिलायंस भी ऑलमोस्ट 2.73 से के आसपास पॉजिटिव बंद हुआ है, निगेटिव बंद हुआ है। तो रिलायंस तो अच्छा खासा लास्ट में थोड़ा रिकवर किया था, रिकवर करने के कारण ही Nifty में थोड़ा सा बाइंग आया था। हिंदुस्तान यूनिलीवर की बात करें तो सेम वैसे ही है और देखते हैं ये डेटा आया कि नहीं आया, एफ आई डी आई तो अभी तक नहीं आया, हो सकता है लेट आएगा। और Nifty का अगर हम लोग ओ आई देखें तो ओ आई में चौबीस हज़ार के आसपास एक लाख छप्पन हज़ार वो पुट कॉल राइटर बैठा हुआ है। आउट ऑफ द मनी बहुत ही ज़्यादा कॉल राइटर है, बट अगर इधर देखें तो इन इधर भी इन द मनी कुछ भी नहीं है, आउट ऑफ द मनी ही है। चौबीस हज़ार के आसपास one point eight three lakh put writer बैठा हुआ है। तो देखते हैं क्या होता है कल का मार्केट, नेचुरल, न्यूट्रल और फिर बियरिश, तो ये दोनों में से कुछ रहने वाला है, फिर देख लेंगे। बाकी आज के लिए इतना ही। अगर आपको कुछ पूछना हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। धन्यवाद।